21 अक्टूबर के Gurukulprep Daily Podcast में आपका स्वागत है। अपडेट एक महत्वपूर्ण दिन। राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस, भारत 21 अक्टूबर। राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस हर साल 21 अक्टूबर को उन पुलिस अधिकारियों की याद में मनाया जाता है, जिन्होंने सेवा के दौरान अपने जीवन का बलिदान दिया है। यह दिन भारत चीन संघर्ष के लिए समर्पित है, जब चीनी सैनिकों ने 21 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को लद्दाख में भारतीय पुलिस बल पर गोलीबारी की थी। 1960 में 21 अक्टूबर को राष्ट्रीय पुलिस स्मृति दिवस के रूप में मनाने के लिए राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के पुलिस महानिरीक्षकों का एक वार्षिक सम्मेलन आयोजित किया गया था। यह दिन उन बहादुरों को सम्मानित करने के लिए निर्धारित किया गया है जो देश के नागरिकों की रक्षा करते हैं और कानून और व्यवस्था के प्रवर्तन के लिए जिम्मेदार हैं। अपडेट दो, समझौता। भारत और जर्मनी श्रम गतिशीलता समझौते पर हस्ताक्षर करने के लिए तैयार। भारत और जर्मनी दोनों देशों के बीच एक समझौते को अंतिम रूप देने के लिए तैयार हैं। मीडिया रिपोर्टों में कहा गया है कि समझौता दोनों देशों के बीच श्रमिकों की आवाजाही को सुविधाजनक बनाने और कौशल को पहचानने पर ध्यान केंद्रित करेगा। सूत्रों के हवाले से business स्टैंडर्ड की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि समझौते के जरिए भारत में कुशल पेशेवरों को जर्मन उद्योग आसानी से अपने साथ रख सकता है। यह जी बीस कौशलाधारित प्रवासन मार्ग ढांचे के तहत पहला समझौता होगा। सदस्य देशों ने पिछले साल नई दिल्ली में इस रूपरेखा पर फैसला किया था। अपडेट तीन, नियुक्ति। अभ्युदय जिंदल ने Indian chamber of commerce के अध्यक्ष के रूप में पदभार संभाला। Indian chamber of commerce ICC एक राष्ट्रीय व्यापार संघ ने जिंदल स्टेनलेस लिमिटेड के प्रबंध निदेशक अभ्युदय जिंदल को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त करने की घोषणा की। नई दिल्ली में आयोजित आईसीसी के वार्षिक पूर्ण सत्र में यह घोषणा की गई। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री पीयूष गोयल मुख्य अतिथि थे। पीयूष गोयल ने जिंदल की नियुक्ति का स्वागत किया और भारत के भविष्य को आकार देने में युवा नेताओं की महत्वपूर्ण भूमिका पर जोर दिया। अभ्युदय जिंदल ने अपने संबोधन में Indian chamber of commerce के लिए अपने दृष्टिकोण को रेखांकित करते हुए संगठन को आर्थिक विकास और नवाचार के लिए एक प्रमुख उत्प्रेरक बनाने की अपनी प्रतिबद्धता व्यक्त की।
अपडेट चार, विज्ञान और प्रौद्योगिकी। Karnataka ने शिक्षकों के लिए एआई टूल शिक्षा Copilot लॉन्च किया। Karnataka सरकार ने शिक्षकों के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस संचालित डिजिटल सहायक शिक्षा Copilot लॉन्च किया। द हिंदू के अनुसार स्कूल शिक्षा और साक्षरता मंत्री मधु बंगारप्पा ने टूल लॉन्च करते हुए कहा कि परियोजना का मुख्य उद्देश्य सीखने के परिणामों में सुधार करना और शिक्षकों को स्थानीय पाठ्यक्रम, भाषा और संदर्भ में व्यापक व्यक्तिगत शिक्षण संसाधन और सीखने के अनुभव बनाने के लिए सशक्त बनाना है। यह पहल शिक्षा फाउंडेशन और माइक्रोसॉफ्ट रिसर्च India के बीच एक सहयोग है। अपडेट पाँच, रक्षा। सेना की Sudarshan Chakra Corps कर रही है Swavlamban Shakti अभ्यास का आयोजन। आला और उभरती प्रौद्योगिकियों के एकीकरण के माध्यम से युद्ध क्षमताओं को बढ़ाने के उद्देश्य से दक्षिणी कमान की सेना की Sudarshan Chakra Corps झांसी के पास बबीना फील्ड फायरिंग रेंज में अभ्यास Swavlamban Shakti आयोजित कर रही है। एक रक्षा विज्ञप्ति में कहा गया है कि अभ्यास 17 अक्टूबर को शुरू हुआ और 22 अक्टूबर तक जारी रहेगा। 21 कोर या Sudarshan Chakra Corps सेना की एक स्ट्राइक कोर है, जिसका मुख्यालय भोपाल में है। Sudarshan Chakra Corps के general officer commanding lieutenant general Preet Pal Singh की उपस्थिति में इस अभ्यास की शुरुआत सेना की आक्रामक रणनीतियों में नई प्रौद्योगिकी उपकरण एनटीई को एकीकृत करना और भविष्य के युद्ध परिदृश्यों के लिए तत्परता सुनिश्चित करना है। अपडेट छह, अंतर्राष्ट्रीय। FATF ने नए जोखिम आधारित फोकस के साथ ग्रे लिस्टिंग नियमों को कड़ा किया। Financial action task force FATF ने घोषणा की है कि वह उन देशों पर ध्यान केंद्रित करने के लिए मानदंडों में बड़े बदलाव कर रहा है जो अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय प्रणाली के लिए अधिक जोखिम पैदा कर रहे हैं। वैश्विक धनशोधन रोधी निगरानी संस्था ने कहा कि अवैध वित्तीय प्रवाह का प्रभाव सबसे कम विकसित देशों द्वारा सबसे अधिक महसूस किया जाता है, क्योंकि यह सतत विकास को बाधित करता है। बयान के अनुसार कर चोरी, भ्रष्टाचार और संगठित अपराध जैसे अपराधों से प्राप्त आय, शिक्षा और स्वास्थ्य जैसी आवश्यक सार्वजनिक वस्तुओं से प्रतिवर्ष अरबों डॉलर दूर कर दी जाती है। अपडेट सात, विविध। भारत ने पीएनजी को haemodialysis मशीनें वितरित की, Lebanon को सहायता की आपूर्ति की। भारत Lebanon को 33 टन चिकित्सा आपूर्ति के रूप में मानवीय सहायता भेज रहा है।
ग्यारह टन चिकित्सा आपूर्ति की पहली खेप 19 अक्टूबर को भेजी गई थी। खेप में कार्डियोवैस्कुलर दवाओं, NSAID, nonsteroidal anti inflammatory drugs, anti inflammatory agent, antibiotics और एनेस्थेटिक्स सहित फार्मास्यूटिकल उत्पादों की एक विस्तृत श्रृंखला शामिल है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट में कहा कि यह फिपिक थ्री शिखर सम्मेलन में की गई भारत की प्रतिबद्धता को पूरा करता है और यह सहायता Papua New Guinea की स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करने में मदद करेगी। अपडेट आठ, योजनाएं और समितियां। Tamil Nadu ने तटरेखा के लिए तेल रिसाव प्रबंध योजना को अंतिम रूप दिया। चार तटीय जिलों को तेल रिसाव के लिए अत्यंत उच्च जोखिम वाले जिलों के रूप में चिन्हित किए जाने के बाद Tamil Nadu सरकार ने ऐसी आपदाओं को कम करने के लिए एक प्रबंध योजना को अंतिम रूप दिया है। अंतिम योजना, जो तिरुवल्लूर जिले के एन्नोर में तेल रिसाव के एक महीने बाद जनवरी 2024 में तैयार की गई थी, प्राकृतिक संसाधनों और पर्यावरण पर कोई प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना एक तेल दूषित आवास या तटरेखा को उसकी मूल स्थिति में बहाल करने के लिए आवश्यक कदमों और प्रक्रियाओं की रूपरेखा तैयार करती है। यह राज्य के समुद्र तट से 12 समुद्री मील 24 किलोमीटर के भीतर होने वाले किसी भी प्रकार के समुद्री तेल रिसाव का जवाब देने के लिए है। अपडेट नौ, खेल। अर्जुन एरिगैसी ने जीता डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स 2800 Elo rating के करीब। Grandmaster Arjun Erigaisi ने आर्मगेडन में फ्रांस के मैक्सिम वाचियर लाग्रेव हराकर 2024 डब्ल्यू आर शतरंज मास्टर्स कप जीता, जिसमें 20,000 यूरो का शीर्ष पुरस्कार और सत्ताईस चौरासी फाइड सर्किट अंक जीते। हालांकि जीत के बावजूद एरिगैसी 2800 का आंकड़ा पार नहीं कर सके क्योंकि उनके फ्रांसीसी प्रतिद्वंद्वी ने क्लासिकल खेलों में लगातार दो ड्रॉ के लिए मजबूर किया। एरिगैसी को पता था कि उन्हें अपने करियर में पहली बार 2800 पार करने के लिए अंतिम दिन क्लासिकल शतरंज में जीतना होगा। एरिगैसी, जो दो हज़ार सात सौ छियानवे दशमलव एक की लाइव रेटिंग के साथ विश्व नंबर चार हैं, ने हमवतन विदित गुजराती और आर प्रज्ञानंदा को हराकर खिताब जीतने की राह तय की। अपडेट दस, शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने रूस जाएंगे मोदी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के निमंत्रण पर कजान में सोलहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेने के लिए 22 से 23 अक्टूबर तक रूस की यात्रा पर जाएंगे। इस यात्रा के दौरान प्रधानमंत्री के ब्रिक्स सदस्य देशों के अपने समकक्षों और अन्य आमंत्रित नेताओं के साथ द्विपक्षीय बैठकों में शामिल होने की उम्मीद है।
इस वर्ष के शिखर सम्मेलन का विषय वैश्विक विकास और सुरक्षा के लिए बहुपक्षवाद को मजबूत करना है, जो नेताओं को महत्वपूर्ण वैश्विक मुद्दों पर चर्चा करने के लिए एक महत्वपूर्ण मंच प्रदान करेगा।